जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं इंडिया वेस्ट इंडीज़ सीरीज के बारे में। तो इस सीरीज का मैच नंबर फिफ्थ होने वाला है, जो कि दोस्तों सेकेंड T20 Match है, जो कल रात सात बजे खेला जाएगा। तो दोस्तों मैं इसी मैच की पांच टीम की कॉम्बिनेशन प्लस में आपको match detail, pitch report, player analysis, साथ में आपको टीम कंपेरिजन और उसके साथ में आपको इस मैच के लिए की प्लेयर और कप्तान और वाइस कप्तान के ऑप्शंस कौन कौन होते हैं, सारा कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप जीतना चाहते हैं फैंटेसी ऐपों में इस मैच में, तो ज़रूर दोस्तों इस वीडियो में बने रहेंगे। इस वीडियो को देखने से दोस्तों आपको पूरे पूरी यहाँ पे हेड टू हेड, एसएल और जीएल तीनों ही फॉर्मेट में आपको जीत मिलेगी। तो पूरे वीडियो में पूरे ध्यान से बने रहेंगे। तो चलते हैं वन बाय वन में सारी डिटेल एनालिसिस पे बात करूंगा। उससे पहले अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे और वीडियो अभी तक पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे और चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, क्योंकि ये चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप फैंटेसी ऐपों में अपना करियर देख रहे हैं या फिर अपना लॉस कवर करना चाहते हैं या फिर दोस्तों फैंटेसी ऐपों में कुछ पैसे अर्न करना चाहते हैं, तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छी टीम है। आप कहीं भी कंपेयर कर सकते हैं, जो हमारी चैनल है जो टीम देती है वो बहुत ही लाजवाब टीम रहती है और आपको परफेक्ट विनिंग करवाती है। तो चलते हैं दोस्तों यहाँ पे पहले पिच की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जो पिच की रिपोर्ट्स निकालें तो जो पिछला मुकाबला जो ईडन गार्डन में ही हुआ था और ये मुकाबला भी ईडन गार्डन में ही खेला जाएगा और जो स्टेडियम है वो बहुत ही बड़ा है। यहाँ पे स्कोर्स थोड़ा सा कम बनता है, जो एवरेज स्कोर निकल कर आ रही है वो 140 रनों का एवरेज स्कोर निकल कर आ रहा है और जो यहाँ पे पिच है वो स्पिनर्स को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट करता है, तो थोड़ा स्पिनर्स पे आप ज़्यादा ध्यान रखेंगे। और पिछला मैच में भी आपने देखा होगा कि स्पिनर्स यहाँ पे बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस करते हैं। पिछला मुकाबले में भी 160 के आसपास आपको रन देखने को मिले थे, इस मुकाबले में भी उतना ही रन बनेगा, लेकिन एवरेज स्कोर 140 का है और पर मैच यहाँ पे 12 से ऊपर विकेट्स गिरते हैं, वो भी ध्यान में रखेंगे। तो आपके लिए यहाँ पे दोस्तों बॉलर्स जितने जरूरी हैं उतने जरूरी यहाँ पे बैट्समैन भी हैं, लेकिन आपको स्पिनर्स बल्ले बॉलर्स पे ज़्यादा डिपेंड रहना पड़ेगा और ऑलराउंडर भी आपको अपने टीम में रखने पड़ेंगे। तो परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनानी पड़ेगी जिससे आप इस मैच में विन कर सकते हैं। तो और बात करें तो यहाँ पे जो आपने बताया कि पेसर को यहाँ पे मैंने बताया था, पेसर्स को यहाँ पे 50% का सपोर्ट है और स्पिनर्स को भी यहाँ पे 50% का सपोर्ट है, दोनों ही इंपॉर्टेंट इस मैच के लिए रहने वाले हैं। तो चलते हैं दोस्तों, ये तो पूरी पिच की कहानी थी। अब वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर स्काई रहेगी और टेम्परेचर आपको 24 के आसपास देखने को मिलेगा और पिच है पूरी की पूरी बैलेंस पिच है। अब चलते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पे दोनों ही टीमों की कंपेरिजन करके बताते हैं कि रिसेंट में इनका कैसा परफॉर्मेंस चल रहा है। तो इंडिया की बात करें तो जो ये रिसेंट के पाँच मुकाबले खेली है इंडिया, वो टी ट्वेंटी का मैच वो किन्हीं देशों के साथ खेली होगी, वहाँ पे ये पांचों के पांचों मैच में इनको जीत का सामना करना पड़ा था, मतलब जीते थे और चैंपियन टीम साबित हुई थी। वही बात करें वेस्ट इंडीज़, तो वेस्ट वेस्ट इंडीज़ दोस्तों रिसेंट के पांच मुकाबले में मात्र दो ही मुकाबले विन कर पाई है और तीन मुकाबले लॉस की है। और पूरे के पूरे इस सीरीज की बात करें तो दोस्तों तीन जो हुआ था ओडीआई का मुकाबला उसको तीन जीरो से इंडिया ने जीती थी और इस मुकाबले में मतलब जो टी ट्वेंटी का सीरीज स्टार्ट हुआ है उसमें पहला मुकाबला ही इंडिया जीत चुकी है और इस मुकाबले को भी इंडिया ही जीतेगी, ये तो मेरी प्रेडिक्शन है। तो इंडिया को फेवर करके आपको टीम बनाना है, बॉलर्स रखने हैं, बैट्समैन रखने, थोड़ा सा आप इंडिया को फेवर कर सकते हैं इस मैच के लिए। तो दोस्तों ये पूरी की पूरी टीम कंपेरिजन थी। अब चलते हैं आपको टीम्स दिखाते हैं और उसके साथ में आपको की प्लेयर्स दिखाते हैं। तो दोस्तों इस मैच के लिए आपके की प्लेयर्स होने वाले हैं, यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मैंने की प्लेयर्स यहाँ पे रोहित शर्मा को, एच पटेल, ईशान किशन, के मायर्स, विराट कोहली, कॉटरल, यहाँ पे चहल और आर पॉयल और ए हुसैन और रोस्टन चेज आपके लिए इस मैच के की प्लेयर हो सकते हैं, जिन पे आप खासा ध्यान रख सकते हैं। पहले टीम की तरफ चले दोस्तों, ये मेरी हेड टू हेड की टीम है, जहां पे देख पा रहे होंगे कि मैंने आर पॉयल को जगह दिया, एन पुरन को जगह दिया। इसके जगह पे आप दोस्तों यहाँ पे आप मायर्स को भी ट्राई कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने केरन पोलार्ड, रोस्टन चेज और वेंकटेश अय्यर को जगह दिया है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर भी सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। तो ये टीम आपको कहाँ लगानी है, तो ये टीम आपको हेड टू हेड में लगानी है, आपको फायदा देखने को मिलेगा। यहाँ पे मेरी जो वाइस कप्तान है थोड़ी सी रिस्की जरूर है, लेकिन आपके लिए फायदेमंद है। यहाँ पे अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो आप रोस्टन चेज को हटाकर यहाँ पे अखिल हुसैन को रख सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जाकर, या फिर एक बैट्समैन यहाँ पे जो कि दोस्तों ब्रेंडन किंग है उनको भी रख सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जाकर इजीली विन कर सकते हैं हेड टू हेड का मुकाबला। कप्तान और वाइस कप्तान सेम ही रखेंगे, कप्तान तो आपके अपोनेंट भी सेम ही रखेंगे, वाइस कप्तान का थोड़ा फेरा हो सकता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा रिस्की पिक जरूर लिया है, लेकिन आपके लिए फायदेमंद है। अब चलते हैं आपको दूसरी टीम दिखाते हैं जो कि मिनी जीएल आपको जिता सकती है। इस टीम में देख पा रहे होंगे मैंने ब्रेंडन किंग, के माइट्स को मैंने वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे ईशान किशन को बनाया है। चेंजेस आपके ऊपर कर सकते हैं, बॉलर्स के ऊपर भी जा सकते हैं और सूर्य कुमार यादव के साथ भी जा सकते हैं। लेकिन सूर्य कुमार यादव पिछला मुकाबले में चले हैं, मुझे लगता है इस मुकाबले में आपके विराट कोहली और रोहित शर्मा चलेंगे, तो यहाँ पे आप विराट कोहली को भी जगह दे सकते हैं एक बॉलर्स कम कर कर, जो कि चहल हो सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप दीपक चहर को हटाकर रख सकते हैं आप यहाँ पे विराट कोहली को। तो ये भी टीम बहुत ही अच्छी है, इस टीम से भी आप मिनी जीएल जीत सकते हैं और ग्रैंड लीग में भी इस टीम को आप लगा सकते हैं। आप चलते हैं आपको ग्रैंड लीग की तीन कॉम्बिनेशन दिखाते हैं जो बहुत ही रिस्की कॉम्बिनेशन है और आपको ईजिली भी विन करवा सकता है अगर ये टीम्स चलेगी। इस टीम में देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे देख पा रहे होंगे कप्तान मैंने विराट कोहली को बनाया, जो कि बहुत ही गंदे फॉर्म से गुजर रहे हैं। इनको फॉर्म में आने में टाइम तो लगता नहीं है, लेकिन बहुत ही गंदे फॉर्म से गुजर रहे हैं। होप करते हैं इस मैच में ये चलेंगे, इसलिए मैंने इनको कप्तान बनाया है और वाइस कप्तान मैंने शेल्डन कॉटरेल को रखा है। इस टीम में देख पा रहे होंगे एफ एल एन को भी मैंने जगह दिया है और यहाँ पे आर पॉयल, यहाँ पे के मायर्स, तो बहुत ही रिस्की टीम जरूर है लेकिन आपके लिए फायदेमंद है अगर ये टीम चलेगी तो। इस टीम में रवि बिश्नोई और भुवनेश्वर कुमार को मैंने जगह दिया है। चेंजेस आपके ऊपर कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। ये मेरी चौथी टीम है दोस्तों जिसको मैंने बहुत ही ज़्यादा रिस्की बना दिया। इस टीम में देख पा रहे मैंने चहल को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने आर पॉयल को रखा है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर भी सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से आप जा सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों आपको आखिरी टीम दिखाते हैं जो कि सबसे ज़्यादा रिस्की टीम है। इस टीम को मैंने ये सोचकर बनाया है कि दोस्तों अगर यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ की टीम अच्छी करती है और कप्तान और वाइस कप्तान आप चेंज कर सकते हैं। आपके पास यहाँ पे आर के मायर्स हैं, निकोलस पुरन भी है, एलन भी है, या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। इस टीम में देख पा रहे होंगे कि मैंने कप्तान अखिल हुसैन को बनाया है। ये सोचकर मैंने इस टीम को बनाया है, अगर यहाँ पे इंडिया की टीम के ओपनर जो है बल्लेबाजी रोहित शर्मा और विराट कोहली अच्छे रन बना देते हैं और विकेट्स भी आपके पाँच छः गिरेंगे इधर इंडिया की तरफ से, तो ये टीम आपके लिए बेस्ट हो जाएगी, क्योंकि बैट जो आपके विकेट होंगे वो ये सारे बॉलर्स ले जाएंगे। और दोस्तों जो कि मेन बॉलर इंडिया की तरफ से दो स्पिनर है और स्पिनर को सपोर्ट तो मिल ही रहा है, तो ये आपके काम कर देंगे। तो ये टीम बहुत ही अच्छी है, इस टीम को मैंने बहुत ही अच्छी सोच कर बनाया है, आपको भी लगानी चाहिए ये टीम को, और नहीं तो दोस्तों आप सेम टीम से चले जाएं, आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो ये मेरी पांच कॉम्बिनेशन आपको मैंने दिखाई है इस मैच के लिए जो आपको ईजिली विन करवा सकती है। तो पांचों कॉम्बिनेशन को आप जरूर लगाएंगे, जरूर ट्राई करेंगे, आप ईजिली विन करते हुए दिख जाएंगे। तो होप करते हैं इस टीम को आप जरूर लगाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।